प्रप्रटार से विक्षीद भारत के संक्तप को सामर्थ देने के लिए रदै से बहुत बहुत आभार्याता। चर्चा के दर्मयान अनेक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखे हैं। और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आधन ये साथियों का भी मैं रदय से आभाडवेत करता हूँ, अभिनन दन करता हूँ कुछ साथियों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना यह उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी में संवेदना यह प्रकट करता मैं उस दिन तो कहनी पाया लेकिन मैं खड़ी जी का विशेश आभार यह प्रकट करता बहुत ध्यान से सुनदा ता खड़ के जीज़ दिन रहे और ऐसा आमना यह आईसा आमना आईसा बहुत कम मिलता है लोगसभा में तो कभी भी मिल जाता है लेकिन आजकल वो दूसरी ड्यूटी पर है तो मनुरंजन कम मिलता है लेकिन लोगसभा में मनुरंजन जी जो कमी हमें खल रही है उस दिन आप ने पूरी कर दी और मुझे प्रसंता इस बाट की थी कि मन्ने ख़गे जी काफी लंबा और बड़ी इंतहां बजे से इसांती से बोल रहते हैं समय भी काफे लिया था तो मैं सोच रहा था कि आज़ादी मिली कैसे इतना सारा बूलने के आज़ादी मिली कैसे सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नों उस दिन नहीं थे और आज़कल नहीं रहते हैं और इसलिए भावद भरपूर फाइदा स्वतंतरदा का आदन ये खड़की जी ने उठाया और मुझे लगता है कि वो दिन खरगे जी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा ऐसा मोका फिर कहां मिलेगा और खरगे जी भी खरगे जी भी एंपार नहीं है कमांडो नहीं है तो चौके शके मारने भी मजा आ रहा था उनको लेकिन एक बात खुशी की रही कि उन्होंने जो चार सो सीट एंडिये के लिए आशिर्वाद दिया है और मैं अरवेजी के अज़िए आशिर्वाद तो आपके आशिर्वाद मेरे स्वराखों पर अब आप आशिर्वाद वापिज लेना तो ले सकते हैं कि यह अपनों पाव गया है आधनिया सभापती जी मैंने आधनिया सभापती जी मुझे मुझे पिछला पिछले वर्स का वो प्रसंग बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटे का वर्पूर प्यास किया रहे हम बड़े धैरिय के साथ बड़ी नम्रता के साथ आपके एक एक शब्दों को सुनते रहें और आज भी आप न सुनने की तयारी के साथ आए हैं आप न सुनने की तयारी के साथ आए हैं लेकिन मेरी आवाज को आप कमा नहीं सकते हैं देश की जंता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है देश की जंता के आजिलवाद से आवाज लिकल रही है और इसलिए आपने पिछली बार मैं भी इस बार पूरी तयारी के साथ आया हुआ है मैंने सोता हुआ कि शायद आप जैसे 32 हजन में आये हैं तो मर्यादाओं का पाहन करें लेकिन देर पूने दो घंटे तक क्या जुल्म किया था आप लोगोंने मुझ पर और उसके बाद भी माने एक भी शब्दों की मर्यादा एक तोड़ी नहीं अधर्णिय सभावती जी मैंने भी एक प्राथना की है और प्राथना तो कर सकते हैं मैं तो करता रहता हूं पस्चिम मंगाव से आपको जो चैलेंज आई है और पस्चिम मंगाव से चैलेंज आई है कि कॉंग्रेस चार सो चार चालीस पार नहीं कर पाएगा अधर्णिय सभावती जी हमको बहुत सुनाया गया है और उने सुना है लोकतंत्र में आपका कहने का अधिकार है और हमारी सुनने की जिम्मेबारी है और आज जो भी जो भी बाते हुई है उसको मुझे देश के सामने रखनी चाहिए और इसलिए मैं प्रयास करूँ आदर्णिय सभावती जी यह जब सुनता हूँ उधर भी सुना इधर भी सुना मेरा विश्मास पकता हो गया है कि यह पार्टी सोच से भी आउट्डेटर हो गई है और जब सोच आउट्डेटर हो गई है तो उन्होंने अपना कामकाज भी आउट्शोर्स कर दिया देखते ही देखते इतना बड़ा दल इतने दशकों पर तक देश पर राज करने वाला दल हैसा प्रतन है ऐसी गिरावट हमें खुशे नहीं हो रही है हमारी आपके प्रती हमारी आपके प्रती संबेदना हैं लेकिए डॉक्टर क्या करेगा जी पेशन्ट पूद आगे क्या बोलू आदेने सभावती जी यह बात सही है कि आज बहुत बड़ी बड़ी बाते होती हैं सुनने की ताकद भी खो चुके हैं लेकिन मैं तो देश के सामने बात रखने लिए जरूर कहूंगा जिस कॉंग्रेस ने सत्ता के लारश में सर्याम लोग तंद्र का गला गौण दिया था जिस कॉंग्रेस ने दर्जन और बार लोग तांत्रिक तरीके से चून कर कही सरकारों को रातों रात भंग कर दिती जिस कॉंग्रेस ने देश की समिधान लोग तंद्र की मर्यादा को जैल के सलाकों के पिछे बंद कर दिया था जिस कॉंग्रेस ने अकबारों पर ताले लगाने तक की कोशिश की आवाज जो कंग्रेस देश को तोड़ने के नेरेटिव घड़ता का नया शौक उनको पादा हुआ है कि इतना तोड़ा कम नहीं है अब उत्तर द्वक्षिन को तोड़ने के लिए बयान दिये जा रहे हैं और ये कॉंग्रेस हमें लोकशंत्रा और फैडलिजम उस पर पवेचन दे रही है आज़ने सभाबती जी जिस कॉंग्रेस ने जाट और पार्षा के नाम पर देश को बांटने में कोई कसर नहीं छोड़ी जिस कॉंग्रेस ने आतंगवाद और अलगावाद को अपने हीत में पनपने दिया जिस कॉंग्रेस ने नौर्ष इसको हिंसा अलगाव और पिछड़े पन में धकेल दिया जिस कॉंग्रेस ने जिस कॉंग्रेस के राज में मकसलवाद के लिए देश के लिए एक बहुत बड़ी चुनाती बना करकर ठोट जिया जिस कॉंग्रेस ने देश की बहुत बड़ी जमीन दुश्मनों के हवाले कर दी जिस कॉंग्रेस ने देश की सेनाओं का आगुनी करां होने से रोक दिया वह आज आज हमें राष्टिय सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा के लिए भाशन दे रहे जिस कॉंग्रेस ने आज आज आदी के बात से ही उनको उद्योग जरूरी है कि खेती जरूरी है उसी के इंप्रूजन में गुजारा किया जो कॉंग्रेस का नहीं कर पाई कि नेशन करना है कि प्राइंटाइजेशन करना है उलत्ती रही जो कॉंग्रेस दॉस वर्स में दोष्में बारह नंबर से 11 नमबर पर आर्थिक बवस्ता ले आपाई आप साल में 12 से 11 नमबर और आप 12 से 11 नमबर बहुत महनत नहीं पढ़ती है जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो महनत और बढ़ती है हम 10 साल में 5 नमबर पर लिया है और ये कॉंग्रेस हमें यहां अर्थिक नीद्टियों पर लंदन पर भाशन तुना रही है आदर्णिय सभापती जी जिस कॉंग्रेस दे ओवी सी को पुरीतर आरक्षन नहीं दिया जिस ने सामान्य वरक गरीवों को कभी आरक्षन नहीं दिया जिसने बाबा साथ की मिजाए बाबा साथ भारत रच्त देने योग्य जड़ दिये हैं वो हमें उपदर दे रहे हैं वो हमें सामाजी नाय पार्ट पड़ा रहे हैं आधनिया सभावती जी इस कॉंग्रेस के अपने नेता की कोई गारंटी नहीं है अपनी नीती की कोई गारंटी नहीं है, वो मोदी की गारंटी पर सवाल उठा रहे हैं आधनिय सभापती जी यहां एक शिकायत थी और उनको लगता है कि हम ऐसा क्यों कहते हैं, हम ऐसा क्यों देख रहे हैं देश और दुनिया उनके दस साल के कायरकाल को ऐसे क्यों देखती थी? देश क्यों नाराज हो गया? इतना गुष्णा देश को क्यों आया? अधरियने सभापती जी हमारे कहने से सब नहीं हुआ है खुद के कर्भों के फल और अब तो सामने रहते हैं, वो कोई दूसरे जनम में नहीं होते हैं इसी जनम में है अधरियने सभापती जी कुछ हमें किसी को दुरा नहीं कहते है जब उनहीं को लोगा ने बहुत कुछ कहा हूँ तो मुझे क्या कहने की ज़र होता है? मैं एक वक्तव्य सदन के सामने रखना चाहाँ हूँ मैं पहला कोट पढ़ रहा हूँ सदस्य गण जानते हैं कि कोटेशन है सदस्य गण जानते हैं कि हमारी ग्रोथ दीमी हो गई है और फिस्कल डेफिसिट बढ़ गया है महंगाई दर बीते दो वर्सों से लगातार बढ़ रही है करण्ट एकाउंट डेफिसिट हमारी उमीदों से कहीं अधीक हो चुका है यह कोट मैंने पढ़ा यह किसी भाजपा के नेता का कोट नहीं है नहीं यह कोट मेरा है आधनिय सभाबती जी यूपी ए सरकार के दस साल पर तत्कालिन प्रधान मंतरी आधनिय प्रीम के रूप में रहे स्रिमान मनमोहनची जी ने कहा था और खुझ के कारकाल में कहा था यह हालत थी उन्होंने वर्मन किया था आधनिय सभाबती जी अब मैं दूसरा कोट पढ़ता हूं मैं दूसरा कोट पढ़ता हूं देश में व्यापक गुस्षा है पब्लीक आफिस के मिश्यूस को लेकर भारी गुस्षा है इंस्टीटुशन का मिश्यूस कैसे होता था यह उस सम stimulator यह भी मैंने नहीं कर रहा यह उस समय के प्रधान्मंत्री प्रधान्मंत्री पदपर डॉक्टर मन मुहनसी जी कह रहे थे उस समय व्रस्टाचार को लेकर फूरा देश सडकों पर था गड़ी-गड़ी में आंदोलन चल रहे थे अब मैं तीस है कोट पढ़ूँगा एक संसोधन की कुछ पंक्तिया है इसको भी आप सुनिए टैक्स कलेक्शन में ब्रस्टाचार होता है इसके लिए जी एस्टी लाना चाहिए राशन की योजना में लिकेज होती है जिससे देश का गरिब से गरिब सबसे अधिक पीडित है इसको रोकने के लिए उपाय खोजने होंगे सरकारी ठेके जैसे दिये जा रहे हैं उस पर शक होता है ये भी तत्कालीन प्रधान मंतरी आदर्णिय मनमोंसी जी ने कहा था और उसके पहले और एक प्रधान मंतरी उन्होंने ये कहा था कि दिल्ली से एक उर्पे जाता है पंदरा पैसा पहुंचता है सुधार बिमारी का पता था सुधार करने की तयार ही नहीं थी और आज बाते तो बड़ी-बड़ी की जा रही है कॉंगरिस के दस साल का इतिहास देखिए फ्रेजाइल फाय एकोनामी में दुनिया में कहा जाता थी मैंने दुनिया के ज़ी फ्रेजाइल फाय पालिसी पारालिसिस ये तो उनकी पहचान बंदिया इसके और हमारी दस वर्स टॉप फाय एकोनामी वाज़ी हमारे बड़े और नेनाए ठैसलों के लिए दस साल याद किये जाए आज देनिया सभापती जी हम उस कठीन दौर से बहुत महनत करके सोच समझ करके देश को संकटों से बाहर लाए है यह देश ऐसे ही आशिरवा नहीं दे रहा है आज देनिया सभापती जी यहां सदन पे अंग्रेजों को याद किया गया अब राजा महराजाओं का तो अंग्रेजों के साथ गहरा नाता रहा था उस समय तो अब मैं ज़र पूठना चाहता हूँ कि अंग्रेजों से कौन इंस्पायर था मैं तो यह तो नहीं कुछ हूँगा कि कॉंग्रेज पार्टी को जन्मकिस ने दिया था आजादी के बाद भी देश में गुलामी की मानसिक्ता को किस ने बढ़ावा दिया अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों की बनाई दंड सहीता पिनल कोड आपने क्यों नहीं बढ़ ली आजादीय सभावती जी अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंग्रेजों के जमाने के सैंक्रों कानूम क्यों चलते रहे आप अगर अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो लाल बत्ती कल्चर यह लाल बत्ती कल्चर इतने दसकों बाद भी क्यों चलता है अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो भारत का बजेट शाम को पांच बजे इसलिए आता था क्योंकि ब्रिटीश पार्लामेंट का सुबह शुरू होने का समय होता था यह ब्रिटेन की पार्लामे से इंश्पाइर था तुछ अफर्ल आप अंग्रेजों से प्रेडित नहीं थे तो हमारी सेनकर के चीनोंपर हो आज गुलामी के प्रतिक अब तक जो बने हुए थे हमेट कली रहत हार्या अगर आप अंग्रेजों से प्रेरित नहीं थे तो राजपत्स को करतव्यपत्स बनने के लिए मोजी का इंतजार को करना पता है अगर आप अगर आप अंग्रेजों से प्रभावित नहीं थे तो अंडमार और निकोबार इन दिप समुहों पर आज भी अंग्रेजी सत्ता की निशान क्यों लटके पड़े थे अगर आप अंग्रे जोसे प्रफावित नहीं थे तो ये देश के सेला के जवान देश के लिए मन मिठते रहे लेकिन देश के जवानों के सम्मान में एक बोर मेमोरिल तक आप बना नहीं पाए थे अगर आप अंग्रे जोसे इंस्पायर नहीं थे प्रफावित नहीं थे तो भारतिय भाशाओं को हीन भावना से क्यों देखा स्थानिय भाशा में पढ़ाई के प्रती आप लोगों की बेरुखी क्यों थी आदेनियस सभापती जी अगर आप अंग्रे जोसे प्रेवित नहीं थे तो भारत को मजरव डेमोकर्जी बताने में आपको कौन रुपता था आपको क्यों मैसुस नहीं हुआ कि दुनिया में आदर्णिय सभापती जी मैं सेक्ड़ उदहान दे सकता हूं कि आप किस प्रभाव में काम करते थे और देश को सुनते कि सारी बात याद आने वादी ह मैं एक और उदहान देना चाहता हूं कॉंग्रेस में नेरेटिव फिलाए और इस नेरेटिव का प्रणाम क्या हुआ कि भारत की संस्कृति और संस्कारों मानने वाले लोगों को बड़े हीन भाव से देखा जाने लगा धक्यानों से मानने लगा गया और इस प्रकार से एक हमारे अतीत के प्रती अन्याय करने की नौबत आई है अपनी अमानेता होगार गाली देते हैं अपनी अच्छी परंपराओं को गाली देते हैं तो आप प्रोग्रेसिव है इस प्रकार के नेरेटिव घड़े जाने लगे देश में और उसका नेत्रु को कहा होता था ये स्टेटस सिंबॉल भार चे आया मेडिन फॉरेंट स्टेटस बना दिया था ये लोग आज भी वोकल फर लोकल बोलने से बच रहे हैं मेरे देश के विरिवों के कल्यान का काम आज आज मंदिरवर भारत के बात उनके मुह से नहीं निकलती है आज मेकिन इडिया कोई वोलता हैं उनके पेट में चुहे दोड़ दे लग जाते हैं आजनीय सभापती जी आजनीय सभापती जी देश ये सब देख चुका है और अब समझ भी चुका है और उसी का पर्याम आप भूगब भी रहे हैं आजनीय सभापती जी राश्पती जी ने अपने अभीपाशन में विस्तार से सब चार सबसे बड़ी जातियों के विशे में हम सब को सम्मझित किया था युवा नारी गरीब और हमारे अन्नदाता हैं हम जानते हैं इनकी समस्याएं ज्यादा तर एक फ़रबान हैं उनके सपने भी एक समान है और उसके समाधान अगर करने है तो थोड़ा उन्निस बिस का फरक पड़ेगा लेकिन इन चारो वर्गों के समाधान के रास्ते भी एक ही है और इसलिए उन्होंने बहुत ही उप्युक्त रुक्त से राष्ट का बारदर्शन किया है कि इन चार स्तंभों को मजबूत करिए देश विख्षीद भारत के तरफ पेजगति से आगे बढ़ेगा अधेड़े सभापती जी अगर हम 21 सदी में हैं हम विख्षीद भारत के सपन को इसी सदी में 2047 तक स्विकार करना चाहते है तो बीश्वी सदी की सोच नहीं चल चकती सवाइच बीश्वी सदी का स्वारती एजंडा मै और मेरा वाला जो खेल है न वो 21 सदी में देश को समरुद नहीं विख्षीद भारत नहीं बना सकता है कॉंग्रेश इन दिनों काफी बाते हो रही ही जाती की फिर से एक बार क्यों जरूत पड़ी उनको मैं तो नहीं जानता हूँ लेकिन अगर उनको जरूत पड़ी है तो पहले ज़रा अपने गरिबान में जहांके उनको पता के लेका क्या किया है बलीत पिछडे और आदिवासे हैं कॉंग्रेश जन्मजात उनकी सबसे बड़ी दिरोधी रही है और मैं तो कभी के भी सोचता हूँ अगर बाबा साम नहों होते न तो शायद कि ऐसी एस्ट्री को आरक्षन मिलता के नहीं मिलता ये भी मेरे मन में सबाव देजी और मैं ये कह रहा हूँ इसके पीछे मेरे पास प्रमान इनकी सोच आज से नहीं उस समय से ऐसी है मेरे पास प्रमान और मैं प्रमान के सिवाय में यहां कहने के लिए नहीं आया और जब बातें महां से उठी है तो फिर तायारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्छ तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुरवक नहरुजी को इन दिनों जादा याद करता हूँ क्योंकि हमारे साथ्यों के अपे इक्षा रहती है उनको तो बोलो कुछ तो बोला थे अब देखे एक बार नहरुजी ने चिठी लिखी थे और ये चिठी मुख्यम मंत्रियों को लिखी थे मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था ये देश के प्रदान मंत्री पंडित नेरुजी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौक्री में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशल्ता को बढ़ावा दे जो दोयम दरजे की तरफ ले जाए ये पंडित नेरु ने मुख्यमंत्रों को लिखी हुई चिठी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नेरु जी कहते थे नेरु जी कहते थे अगर अगर आप इस तूप आज बुग समय शरकार में भर्ती हुई दो अरव वो प्रमोशन करते आगे बढ़ता आज यहां पर पुझत है आप घरिफाय कर सकते हैं मैं पन्रिट नहरू का विए पड़ पड़ रहा हूं आप तो जानते हैं नेहरू जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेहरू जी ने कहा मठना पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती है मैं अंगिनत उदाहर रिखसका हूँ लेकिन मैं एक उदाहर जरूर देना चाहता हूँ और वह उदाहरान मैं जम्मू कश्मीर का देना चाहता हूँ, कॉंग्रेस ने जम्मू कश्मीर के HC, ST, OBC को साथ दसकों तक उनके अधिकारों से बन्चीत रखा, आर्टिकल 370, 370, मैं हम कितनी जितेगे उसकी बाद अभी नहीं कर रहा हूँ, आर्टिकल 370 को निरस्त किया, तब जा करके इतने दसकों के बाद, ST, ST, OBC को वो अधिकार मिले, जो देश के लोगों को बर्सों से मिले हुए थे, इसको रोक के रखा था, जम्मू कश्मीर में, Forest Rights Act, उनको प्राप्ट नहीं था, जम्मू कश्मीर में, Prevents of Atrocity Act नहीं था, यह हमने 370 हटा कर, यह अधिकार उनको दिये, हमारे ऐसी समुझाय में भी, सबसे पीछे पीड़ी कोई रहा, तो हमारा बाल्मी की समाज रहा, लेकिन हमारे बाल्मी की परिवारों को भी, साथ साथ दसक के बाद भी, जम्मू कश्मीर में रहें, लोगों के सेवा करते रहें, लेकिन, डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया, यह है, और, मैं आज, देश को भी अवगत करना चाहता हूँ, कि स्थानिया, निकायों में, लोकल सेल्फ गोवर्मेंट में, OBC के आरक्षन का विदेग भी, कल छे परवरी को लोग सबह में भी पारी, अधरिये सभापते जी, SC, ST, OBC, उनको बड़ी भागिदारी ने में, कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी दही है, बाबा साथ के राजनीति को, बाबा साथ के विचारों को खत्म करने के लिए, कोई कसर उन्होंने छोड़ी दिए, वक्तब अबल अबल है, चुनाओं में क्या क्या बोलागा है, वो भी अबल अबल है, इतको भारत रत्न भी देने की तैयारी नहीं थी, वो भी भाज़पा के समर्फंद से और सरकार बनी, तब बाबा साथ को खार दे लिए, कि इतना ही नहीं, सिताराम केसरी अती पिछडी जाती से, कॉंग्रेस पार्टिया देखें, उठा करके फुटपात पर फैंग दिया गया, वो भी सी, वो वीडियो अवेलेबल है, वो देश ने देखा, सिताराम केसरी के साथ क्या हुआ, और और अधनियत सभापती जी, इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठें, सभापती जी, इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठें, पिछले चुनाव में हुआ तो हुआ, हुआ तो हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंगरे से इस परिवार के काफी करीमी है उन्हों ने अभी-अभी सम्मिधान निर्माता बाबा साव अंबेड करके उनके योगदान को छोट्या करने का बरपूर प्रयास अधिये अधिये सभावती जी कि देश में पहली बाब एंड ये देख एक आधिवासी बेटी को राश्प्रदी बनाने दें पहलता है उनको मिद्वार बनाए आपका हमसे वैचारिक विरोध हो वो एक बात है अगर हमसे वैचारिक विरोध होता आपने सामने केंडिडिट खड़ा किया होता मैं सबत सकता था लेकिन वैचारिक विरोध नहीं था क्यों क्यों कि हमारे अहां से गया हुआ व्यक्ति आपने उम्मीद्वार बनाया इसलिए वैचारिक विरोध नहीं था आपका विरोध एक आधिवासी बेटी के लिए और इसलिए आपने और ये जब सांगमा जी उनके दब यह किया है और आज तक सभापती जी राष्पती जी का प्मान करने की घटना एक कम नहीं है पहली बार इस देश में हुआ है उनके जिम्मेबार लोगों के मुंसे ऐसी ऐसी बाते निकली है सरम से मांसा जुग जाए राष्पती के लिए ऐसी भाष्चा बुली गई है मन में जो कसक पढ़ी है न वो कहीं ने कहीं इस प्रकार से निकलते रहती है एंडिये के अंदर हमने दस साल काम करने का मुका में है हमने पहले दलीज को और अब आदिवासी को हमने हमेशा हमारी प्रात्तिक्ता क्या है जब हम हमारी सरकार के परफॉंबंस के बात करता हूं एंडिये की जो गरीब करने आग की नीतियों की बाते करता हूं थोड़ा सथ अगर उस समायत को निकरते जानते हो अखिर कौन समाज लाभार थी कौन लोग है जोगी जोपड़ी में किसको रहने के लिए जिन्दी की गुजरनी पढ़ दे एंडिये किस समाज के बाते है मुसीबतों से गुजरना पकता है व्यवस्ताओं से मंचीत रहना पड़ा कोन समाज है हमने जीतना काम किया है यह SC, ST, OBC, आदिवा, CC समाज के लिए कच्ची बस्तियों में रहने वाले लोगों को पक्ता घर मिला है तो मेरे इस समाज के बंगों को मिला है स्वच्चता के भाव में हर वर्द बिमारी से जूजना पड़ता था उनको स्वच्च खारत अभ्यान का लाब देने का काम तबापती जी हमारी योजनाओं के तहप मिला है ताकि उसको अच्छी जिन्दगी जीदे कावसन मिला है कि इसी परिवारों के हमारी माताई बहने दुए से खाना पका पका करके अपनी स्वास्त के संकट को जेल रही थी हमने उद्गों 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 गैज दिया वही नहीं परिवार मुक्त राशन हो मुक्त राज हो इसके लाभरत यही मेरे परिवार जो समाज के इस वर्ग के मेरे परिवार जन है जिन के लिए हमारी सारी योजनाएं काम कर रही हैं कि आदर ये सभाब अधी जी यहां पर कुछ ऐसा नेरेटिव रखा गया कि कम से कम कथ्यों को इस प्रकार से नकार रहा है किसका भला हो आप ऐसा करके अपनी क्रेडिबिलेटी भी खो रहे हैं अपनी प्रतिश्या भी हो रहे हैं आदर ये सभाब अधी जी यहां सिक्षा के ब्रहमक आंकड़े रखते गया हैं गुम्रा करने का कैसा प्रयास होता है पिछले दस वर्स में स्सी एस्टी स्टूरेंट्स के लिए जो स्कॉलर्शिप दे जाती हैं दस साल में उसकी धुद्धी हुई है इस दस वर्सों में स्कूलों में हायर एजुकेशन में नामांकन की संख्या भी बहुत बड़ी हैं और ड्रॉप आउट बहुत तेजी से कम हुगा आज़र्य सभापती जी दस साल पहले एक सो बीस एक लब्वे मॉडल स्कूल थे हैं आज़र्य सभापती जी आज चार सो एक लब्वे मॉडल थे कि आप इन चीजों को क्यों न कारते हैं क्यों ऐसा करते हैं मुझे समझ लिए आज़र्य सभापती जी पहले एक सेंट्रल ट्राइबल उनिवर्सिटी थी आज दो सेंट्रल ट्राइबल उनिवर्सिटी थी आज़र्य सभापती ये भी सच्चाई है कि लंबे अर्षे तक गड़ी पिछड़े आदेवासी बेटे बेटियां कॉलेजों का धरवाचा तक नहीं देख पाते थी मैं तो अमधियात हैं मैं गुजरात में जब सेम बना तो मेरे लिए चोकाने वाला एनालीसिस मेरे साम जाया गुजरात में उमरगाउं से अंबाजी पुरा बेल्ट आदिवासी बहुल स्थेत रहे हैं हमारे दिगवजी जीशे के एक दामाद भी उसी इलाके में है उस मैं जब वहाँ गया अब उस इलाके में मेरे आदिवासी बच्चों के लिए साइंस टिम की स्कूल नहीं होगी तो एंजीनेरिंग डॉक्टरी का तो सवाली का उड़ता है कि एसी मिनिमम चीजे उन और यहां पर क्या भाशन दे रहे जी आदेंडिया सभापती जी और मैं बताना चाहता हूँ सदन को गर्म होगा संतो आप उस सदन में बैटे हैं वहाँ एक ऐसी सरकार आपके साथ बात करें कि एसी सरकार नेतुतों कर रही है जहां कितना बड़ा परिवरतना है अब उस समाज का विश्वास बढ़ाई है उनका हस्तिया बुलंद कीजिए वो देश की मुखे धाना में तेजी सा आगे पड़े उसके लिए हम प्रयास करें सामोहिक प्रयास करें आप देखिए आदिव आसी और हमारे एसी एसी समाज के विद्यार्थियों का नामांकन मैं कुछ आकड़े रखना चाहता हूं उच्छ शिक्षा में एसी विद्यार्थियों का नामांकन 44% बड़ा है उच्छ शिक्षा में एस्टी विद्यार्थियों का नामांकन 65% बड़ा है आयर एजुकेशन में ओबी सी समाज के विद्यार्थियों का नामांकन मैं 45% बड़ोती है और जब मेरे गरीब दली पिछड़े आदिवासी वन्चीत उन परिवार के बच्चे हायर एजुकेशन में जाएंगे डॉक्टर बनेंगे एंजीनियर बनेंगे उस समाज के अंदर एक नया वातामन प्यादा होगा और उस दिशा में हमारी कोशी यहीं एक मुल्भूत समस्चाओं का समाधान करने के लिए थोड़ा समय लगे लेकिन मुझमुत ही थे काम करें और इसलिए हमने एजुकेशन पर इस पकार से बल देके काम किया है कृपा करके जानकारियों का अभाव है तो कहिए हम जानकारिया दे देंगा लेकिन ऐसे निरेटिव मत बनाईए ताकि आपकी प्रतिश्टा भी कम हो आपके शब्द की दागत खतम हो जाए आप पर दया आजाती है कभी कभी अधेनिया सभावती की सबका साथ सबका विकास यह नारा नहीं है यह मोदी की गारंटी है और जब इतने सारे काम करते हैं मनुझे किसे ने कभीता लिख करके भेजी थी कभीता लिख लम्बी है तो इसमें एक वाक्य है मोदी की गारंटी का दोर है मोदी की गारंटी का दोर है नए भारत की भोर और आउट आउट आउब वारंटी चल रही दुकाने आउट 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 वारंटी चल रही दुकाने खोजे अपनी ठोर अधरिये सभापती जी किस प्रकार से देश में निराशा फ्हलाने का प्रयास मैं ये तो समखता हूँ जो लोग इतनी निराशा की गर्त में डूप चुके हैं वैसे निराशा फ्हलाने का उनका सामर्थ भी बचा नहीं है वो भी सामर्थ नहीं बचा आशा का तो संचार करी नहीं सकते जो खुद दुन्यार से निराशा में डूपे हैं उनसे आशा है लेकिन देश में हर जग यहां बैटा हो अंदिराशा निराशा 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 फ्लाने का जो खेल चल रहा है और सच्चाई को नकार करके हो रहा है उन्हें खुद का भणा कर पाएंगे उन्हें देश का भणा कर पाएंगे आजरी सभापती जी हर बार एक ही गानक आया जाता है समाज के कुछ वर्गों को भड़काने के लिए बिना हकीकतों को ऐसे बाग के बोल दिये जाते हैं मैं जड़ा देश के सामने कुछ हक्केकत बोलना चाहता हूं और मुझी विश्वान से मिडिया इसे विश्व पर जड़ा डिबेट कर लें ताकि पताता है आजरी सभापती जी यहाँ पर सरकारी कंपनियों को लेकर हम तुक पर भाती भाती क्या अरोप लगे क्या क्या रूप लगा ही जा रहे हैं सीर पैर माथा कुछ नहीं बज़ लगा थे तलो अब देखिए देश को याद है मारूति के शेर जा क्या खेल चल रहा था उजमाने में हेडलाइन बना करती थी मारूति शेर का क्या चल रहा है मैं उसकी गहरा में नहीं जाना चाहता है वह नहीं को वहां तक पानी पहुंचेगा और शाहिद यह पर करण लग जाएगा इसमें वहां तक जाना नहीं चाहता है आधनिये सभापती जी आधनिये सभापती जी देश को जानना जरूरी है आधनिये सभापती जी मैं तो आजाज भारप में पादा हुआ है मेरे विचार भी आजाज है और मेरे सपने भी आजाज है तो गुलामी की मांसिक्ता को जीने वाले है उसके पाद और कोई चीज़े नहीं है वही पुराने कागर लेकर लेकर के दूंता रहते आधनिये सभापता जीए कॉंग्रेस ने कहा कि हमने पी एस्यू बेज दिये पी एस्यू डुबो दिये बाती बाती की बाते हैं तो और वरिश्ट लोगों के मुझ से सुनदा था याद तीजिए बी एस एनल एम टी एनल को बर्बाद करने माले कौन थे वह कौन सा कालखन था जब बी एस एनल एम टी एनल बर्बाद हो चुके जरह याद कीजिए हेल उसकी दुर्दसा क्या करके रखी थी बर्बादी और जाकर के गेट पर भाशन दे करके जो 2019 का चुनाव लगने का इजंडा तय होता था हेल के नाम पर जिनोंने हेल को तभा कर दिया था वह हेल के गेट पर जाकर के भाशन जाड रहे थे हादर ने सभावदी की एर इंडिया को किस लिए तबाह कर दिया किस लिए बर्बाद कर दिया यहालत कौन लाया था कांगरेस पार्टी और यूपिये यह दाज साल की उनकी बर्बादी से मूह नहीं मोड़ सकते हैं देश बड़ी भाती जानता है और अब मैं हमारे कारकाल के तुरा सफरता की बात बतारा चाहत रहा हूँ आधनिये सभावदी जी आज जिस बी एस एनल को आपने तबाह करके छोड़ा था ना वो बी एस एनल आज मेडिन इंडिया फोर जी फाइव जी उस तरब आगे बढ़ रहा है और दुनिया का अध्यान आकर चित कर रहा है आधनिये सभावदी जी एचल के लिए इतने भ्रम फलाए आज रकॉर्ड मैनुफेक्ट्रिंग एक्टेयल देख रहा है रकॉर्ड रेवेन्यू जनरेट कर रहा है चिसको लेकर के इतने जो होलने चलाए और करना तका में एशिया की सबसे बड़ी हेलिकप्टर बनाने वाली कम्पनी एक्टेयल पर देख कहां चोड़ा था कहां जाके लगाया अंने पहुचाया आदेगिया सभाबती जी एक कमांड्रों यहां नहीं है ईलएज़ी को लेकर भी पतानिक कैसे तर्फे बड़ी विद्वत्ता पुर्ण बयान देते थे लैज़ी का ऐसा हो गया लैज़ी का बैसा हो गया यूं हो गय जितनी गलत बाते लाइसी को ने बोलनी चाहिए बोली और तरीका यही है किसी को बरबात ने अफ़ा फ़लाओ जूट फ़लाओ ब्रह्म फ़लाओ और और तैंग भाई यह गाहों में किसी का बड़ा बंगलो हो लेने का मन करता हो लेकिन हात में लगता हो तो फिर हवा पहला जेते कि भूतिया बंगला है यह जो जाता है ऐसी हवा पहला जेते कोई लेता ने फिर पजा करें लेपक लेते लाइसी का चलाया अधनिय सभावती जी मैं सीना तान करके सुनाना चाहता हूं आखें उची करके सुनाना चाहता हूं आज अज एलाइसी के शेर्फ रिकॉर्ड्स तरपर्टेड नहीं जो अधनिय सभावती जी अप्पचार किया जा रहा है पिएस्यू बंद हो गए पिएस्यू बंद हो गए अब उनको तो याद भी नहीं होगा क्या है बद किसे ने पकड़ा दिया बोलो बोलो 2014 में देश में 234 पिएस्यू थे 234 दोहजार उनके यूपिए के दस साल केकाल पने अब चौदा में जब उन्होंने छोड़ा कि दो सो चौटेश टू थ्री फोर कि आज कि टू हंड़ेड़ फिप्टी फोर है अब भाई कोई कौन सा एरिफ्मेटिक वो जानते हैं बेचे दिये अब बेचे के बार क्या क्या कर रहे हो आप लोग आदने सभापती जी आज अधिकतर PSU record return दे रहे हैं और इन्वेश्टर्स का भरोसा PSU की तरफ बढ़ रहा है चो छोटा सा भी शेर बाजार जानते हैं इनको समझ आता है नहीं समझता है तो किसी को पूछो आप सभापती जी देखिए BAC PSU इंडेस में बीते एक वर्ष के दोरान लगभग दो गुनी उचार हुई है आदेलिय समझती जी दस साल पहले यहने दो हजार चाउदा चार से चाउदा के बीच की बात करता है PSU का नेट प्रॉफिट करिब करिब सवा लाग करोड था और इस दस वर्ष में PSU का नेट प्रॉफिट थाई लाग करोड है दस वर्ष में हमारे दस वर्ष में PSU की नेट प्रॉफ 9.5 लाग करोड से बढ़कर के 17 लाग करोड हो गई है कि अधरी सभापती की इनका हाथ जहां भी लगता है ना उसका बूबना प्राय हो जाता और उसी यही दसा करके उन्हों छोड़ी थी हम मेहनत करके इतनी बाहर लाए इतनी प्रतिश्टा बड़ी है आपको खुसी होनी चाहिए ब्रह्म मत फेलाए बाजार में हरा हवा ऐसे न फेलाए कि देश के सामाने निवेशक के मन को उल्जन में आ जाए ऐसा काम आप नहीं कर सकते हैं आदर ये सभापती जी इन लोगों की मर्यादा इतनी है अब इनों ने अपने उराज को जुराज को एक स्टार्ट अप बना करके दिया है अब वो नों स्टार्ट अब वो नों स्टार्ट अब नहीं तो लीट हो रहा है और वो लॉच्छ हो रहा है आदर ये सभापती जी आप पिछली बार भी इतनी स्वाथी सु रहो तो रहा है तो रहा है अब जाए था आदर ये राश्पती जी आदर ये सभापती जी अधाय को बदाई हो बदाई हो जब को बदाई हो रहा है मुझे लंबे समय तक एक राज्य के मुख्यमन्ति के नाते टे देश की और जंता के सेवा करने का अश्द मिला। और इसलिए मैं रिजनल एस्पिरेशन को बहुत बली बाते समझता है। कि मैं उस प्रोसेस से निकला हूँ। जैसे हमारे यहां देख भी जेजी है। उनको फली बाते समझाता है भी एक राज्य के लिए क्या होता है। हम लोग उसी दुनिया से निकल करके आए है। तो हमें अनुभव है, पता है, स्वरद्रावजी को है। तो ऐसे कुछ लोग है यहां जिनको इस सारी चीजों का पता है। देवगणा साहब है। तो इन लोगों के इन सारी चीजों का पता है तो हम इसका महत्मे समझते हैं। हमें कोई किताबं में नहीं पढ़ना पढ़ता है। हम अनुभव करकर क्या है। और यह भी सत्चाई के साहब है। दस साहब। UPA की पूरी शक्ति गुजरात को क्या कुछ न करने में लगी हुई थी। अब कलपना नहीं पूसे। लेकिन मैं आसू नहीं बहाता। मैं रोना है रोकर रोने की मेरी आदस देजी। लेकिन तब भी उतने संकटों के बावजुद भी उतने जुल्म के बाद भी मुसिबतों को जेलते हुए भी। मेरी तो मुसिबत ऐसी थी कि किसी मिनिस्टर से मुझे अपटमेंट नहीं मिलती थी। वो कहते थे। अब जानते हो मेरी तो दोस्ती है मैं फोन पर बात कर लूँगा लेकिन कहीं फोटो वोट नो निकल गए। डर रहता था। यहां मंत्रियों के डर रहता था। अब ठर्म उनकी मुसिबते में सबसकता हूं। मेरी यहां एक बार बहुत प्रकृतिक आपड़ाई। मैंने उसमें प्रधान मंत्री जी के बड़ा रिक्वेस्ट किया है कि आप आजिए। एक बार जड़ा देख लीजिए। उनका कारकम बना। फिर साब एक एड़वाइजिर कमिटी बनी थे। प्राकृतिक आपड़ाई भी मैंने ऐसी मुसीबतों को जेला है। मैं सूरत पहुचा हुआ था। वह आने वाले थे। मैं जानता हुआ आखिर में क्या हुआ होगा। तो आप कल्प्राई कर सकते हैं साब। प्राकृतिक आपड़ाई भी मैंने ऐसी मुसीबतों को जेला है। लेकिन उसके बावजुद्धी। उस समय भी मेरा मंतर था। आज भी मेरा मंतर है। कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास। भारत के विकास के लिए गुज्राव करें। और हम सबको इसी रास्ते पर चलना चाहिए। हम राज्यों का विकास से ही रास्त्र का विकास कर पाएंगे। इसके कोई विवाद नहीं हो सकता है कोई विवाद नहीं हो सकता है और मैं आपको विश्वात देता हूँ सभापति जी राज जबर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ताकत देने पर दो कोपेटिव फैडरुवीजम क्या होता है और मैंने तो हमेशा कहा है कॉम्पेटिटिव कॉपरेटिव फैडरल लिए हमारे नौन सपर्दा हो ताकि हम देश चाहां स सोच के साथ हमको विए तह चलने के जरूं था और मैं ये राज्य में था तपी इसी विचारों को लेकर करके काम करता था इसलिए चुपचप सहता भी था फादर निये सभाबती जी कोवीड एक उदारन है इतना बड़ा संकट रहा दुनिया का ऐसे संकट के समय राज्य के मुख्य मंत्रियों के साथ बीस बैठे के की उस कालफन में एक एक बात का विचार को बसकर के साथ दे करके और सभी राज्यों का सयोग एक टीम बिन करके केंद्रो और राज्य ने काम किया दुनिया जिस मुसीबत को जेल नहीं पाई हम सब ने मिल करके किसी एक को क्रेडिट मैं कभी नहीं दूँगा सबने मिल करके इस देश को बेठाने लिए जो होता है राज्यों को भी उसकी क्रेडिट लेने का पुरा अधिकार इस सोच में हमने काम किया अजनिया सभापती जी जी ट्वेंटी का आयोजन है हम दिल्ली में कर सकते हम दिल्ली में बड़े-बड़े नेताओं के बीच रहे करके सब कुछ क्या नहीं कर पहले हुआ ही है हमने ऐसा नहीं किया हमने जी ट्वेंटी का पुरा यश राज्यों को दिल्ली में एक मिटिंग की तो राज्यों में दो सो यह गलती से नहीं हुआ योजना के तरीके से हुआ है मेरे लिए किसका किसकी सरकार इसके आधारपन पर देश नहीं चला था हम सब मिलकर के देश आगे बढ़ाना चाहते हैं इस भूमिका से काम किया है अधेने देश में विदेश की महमान आते थे तो मेरे आने के बाद आ रहे सा थोड़ा है पहले भी आते थे आज विदेश की महमान आते हैं तो मेरा आगरा रहता है कि आपको एक दिन किसी राज्य में जाना चाहिए मैं उनको लेती कि जाता हूं राज्यों में ताकि उनको पता चले कि मेरा देश शानक दिल्ली नहीं है मेरा देश चिन्ने में भी है मेरा देश बैंगलूरू में भी है मेरा देश हाइदरबाद में भी है मेरा देश पूरी में भी है भूम्रेश्पर में भी है मेरा देश क के हर बॉन एका बजर मिले इसके लिए कोशिश करते हैं वहार की सरकार का सेयोग का सेयोग इसके तराजू overe तोड़ते हैं एक एक इमामदारी से इस देश के भविषय के लिए पुरे विष्व मेरे भारत को जाने इसके लिए हम इस प्रयास करते हैं और मैं अभी भी सब इस जनवरी को इतना बड़ा काम रहते हैं सब को मानू मैं उसके बाद भी मैं 25 तारीक को फ्रांस के राजप्रति को राज़तान की गलियों में गुवा रहा था मैं दुनिया को पता जले कि मेरा राजप्रता नहीं साथ है कि आधर निया सभाव देजी हमने बहुत बड़ा कारकम दिया जिसकी विश्व में मोडियल के रुप में चर्चा हो रही है हो ऐस पिनियों तो मगा शोन गें दिस्ति की और अगे बढ़ाने लिए ऐसी परसंट टाकक राजप्र से मिल रहे हैं डिस्टी क्लेट uh अप्सवरों से मिल रहे हैं और जो राज्य वो राज्य की आउसत में भी आखरी पायदान पर खड़े थे वाज नेशनल एवरेज के साथ कॉंपटिशन करने लगें यह दिश्टिक कभी पीशेडी दिश्टिक माने जाते हैं इस अपर से योग से हो रहा है और इसलिए हमारे कारिकमगी रचना ही सबको साथ लेकर के चलने की है और मिल करके देश के भविश्टिक को बनाने की है अदेश का हर कोना हर परिवा विकास के फल प्राप्त करें यह हम सबता दाइक्वा है और हम उसे जिता में जाना चाहते हैं हम हर राज को उसका पूरा हग भी देना चाह लेकिन मैं आज एक एहम बुद्धे पर मेरी पीड़ा अभ्यक्त करना चाहूंगा अधरिने सभापती जी एक राष्ट हमारे लिए तरफ जमीन का टुकड़ा नहीं है हम सब के लिए एक काई ऐसी है प्रेणा देने वाली काई है जैसे शरीर होता है शरीर में जैसे अंगांगी भाव होता है अगर पैर में काटा लगे तो पैर ये नहीं कहता है हाथ कभी नहीं सोता है कि मुझे क्या पैर को काटा लगा है पैर पैर का काम करेगा पल बड़ में हाथ पैर के पांग पहुंच जाता है काटा निकालता है हिंदुस्तान के किसी भी कौने में दर्द हो तो पीड़ा सब को हो निशाइए अगर देश देश का एक कौना अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है शरीर जिस प्रकार से अगर देश का भी कौना देश का कोई छेत्र का से मंचीत रह जाएगा तो देश विक्षित नहीं हो सकता है और इसलिए हमें भारत को एक अंगांगी भाव से देखना होना चाहिए उसको टुकड़ा में नहीं दे अगर रही है इससे बड़ा देश का दुर्भाग कि क्या हो सकता है आप मुझे बताएए जारखन का कोई आदिवासी बच्चा अगर ओलिंपिर के खेल के अंदे जाकर के मिडल रेक आएगा तो क्या हम यह सोकते हैं कि तो जारखन का बच्चे है तुरा देश कहता है अगर पर देखते हैं और देश हजारों करोड़ रुपया जार लाख रुपया ख़च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनिया के कैसे देश में बेचता है तो हम यह सोचेंगे कि खर्टा जार्कन के लिए हो रहा है कि देश के लिए नहीं हो रहा है हम क्या कहने लगे हैं क्या पाशा बोलने लगे इसने देश का गवरव हमार यहां वैक्सिन देश के करोणों लोगों के वैक्सिन का हम यह तहेंगे वैक्सिन तो उसको अने में बनी थी इसने हग उनका है देश को नहीं मिल सकती कैसा सोच सकते वैक्सिन उस शहर में बनी थी इसलिए देश के और भागों को इसका लाब नहीं भी लेगा ये सोचेंगे क्या क्या सोच बनेंगे ये और ये गराश्टी ये दल के अंदर से इसे विचांग राएं ये बहुत बहुत दुखत की बाद है मैं पूछना चाहता हुआ आजनी असमापती जी क्या है अगर हिमालाए का एक कभी अने शुरू करते हैं कि नदिया मेरे हासे बहती हैं मैं तुम्हें पानी hablar मेरा है देश का क्या होगा न Grenz अगर जिन राज्यों में कोईला है वो कह दे कोईला नहीं मिलेगा यह हमारी संपति है जाओ तो मंदेरे में गुजारा करो देश कैसे चलेगा आदनिया सभावती जी ऑक्सिजन कोविड के समय हमारे यहां ऑक्सिजन के सम्भावनाई पूर्वी कार्या जो उद्योग है उतक पूरवत के लोग कह करके बैठ चाते ऑक्सिजन कभवजी दे सकते हमारे लोगों के जिरोस है देश को कुछ नहीं मिलेगा क्या होता देश का उन्होंने संकर जेल करके भी देश को ऑक्सिजन पहुचाया देश के अंदर यह भाव तोड़ने का प्रयास हो रहा है कि इस प् कि देश को तोड़ने के लिए नए नए नेरेटिव खुजना बंद कर दीजिए देश को आगे बढ़ना है देश को एक साथ लेकर के चलने का प्रयास ही जिए अधरिया सभापती जी पिछली दस वर्ष नीतियों निर्मान के अधर्णिया सभापती जी नए भारत की नए भारत की नए दिशा दिखाने के लिए जो दिशा हमें पकड़ी जो निर्मान कारी हमने लिए है बीत एक दसक में हमारा पूरा फोकस बेशिक सुविधाय जुरूर मिले उस पर हमारा ध्यान केंदित रहा है अधर्णिय सभवत दिखी हर परिवार का जीमन स्थर उपर उठे उसकी जीवन में इज अब लिविंग बड़े अब समय की मांग है उसकी क्वालिटी ओप लाइफ में कैसे सुधार लाए हम आ इसे एक कदा आगे बढ़ करके क्वालिटी ओफ लाइफ की तरफ हम बढ़ाना चाहते हैं हम उसके लिए जाएंगे अधरनिय सभापती जी आने वाले पांच वर्ष नियू मिडिल्स का लास जो गरीबी से निकल करके भार आए हैसे नियू मिडिल्स को नई उच्छाई और सब्सक्राइब लिए हमने एक विसकार को पूरा प्यास करें और इसलिए हमने सामाजी ज्ञाएगा जो मोधी कवच दिया ने उस मोधी कवच को और मजूद करने और ताकत देने वाले हैं आजकल जब हम कहते हैं कि 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए तो ऐसा कुतर के द खाना अराज को देते हो हादर ये सभापती जी हम जानते हैं को बीमार व्यक्ति होस्पिटल से बाहर आ जाए ना तो भी डॉक्टर कहता है कुछ दिन इसको ऐसे ऐसे समालिए खाने में परेजी रखिए ठिकना करिए फ़ला ना करिए क्यों कहीं दुबारा वहां मुसिबत जो गरीबी से भाहर निकला है उसको जादा समालना चाहिए ताकि कोई ऐसा संकर्णा करके फिर से घरिपी के तरफ लपकने जाए और इसलिए उसको मजबूति देने का समय जेना चाहिए यह समय हमने गरीब को मजबूत आकि वह फिर तो नियोमेलक्राच फिर से वापिस उ परिबार में एक निमारी आ जाए ना मद्द्वर का अदमी भी गरीब बन्दे से देर नहीं लगती है और इसलिए गरीबी से बहार निकलना जितना जरूरी है उतना गलती से भी गरीबी के तरफ पीशे न चला जाए उसके लिए ध्यान रखने के आवज़ सकता है और करोड गरीबी से बाहर निकले है नियों मिडल क्लास हुए है लेकिन मुझे समझ है मैं उस दुनिया जीत करके आया हूँ उनको ज़रूरत ज्यादा है और इसलिए इसलिए हमारी योज़ना जारू रहेगी है आदर ये सभापती जी जानता है आदर निस भापती जी और इसलिए मैंने गारंटी दी है मेरी कारंटी है गरीबों के पांच लाख रुपे तक की गिलाज की सुविधा आगे भी मिलती रहेगी मेरी गरंटी है बोदी की गरंटी है 80% डिसकाउंट से जो दवाईया मिल रही है जो दवाईया मिल रही है जिसका लाब मद्यमबर गरिब को मिल रहा है वो मिलता रहेगा आगे लिए सभापती जी मोदी की गरंटी है कि किसानों को जो सम्मान निदी मिल रही है वो सम्मान निदी चालू रहेगी ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जूर जाए आगणियस शभापती जी गरीबों को पक्के घर देने का मेरा अभ्यान है अगर परिवार बड़ा होता है नया परिवार बनता है पक्के घर देने का मेरा कारकम जारी रहेगा नल से जल योजना मेरा पक्ता इरादा है और मेरा पक्की गरंटी है कि नल से जल हम नए सोचाले बनाने की जरूत पड़ीगी मेरा पक्की गरंटी है यह काम सारे तेजी से चलेंगे, क्योंकि विकास का जो रास्ता, विकास की जो दिशा हमने पकड़ी है, इसको हम किसी भी हालत में जरा भी धीमी नहीं होने देना चाहते हैं, आदर निये सवाब दीजी, हमारी सरकार का तीसरा कम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोदी 3.0 कहते हैं, मोदी 3.0 विक सिख भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगा देते हैं, आदर निये सवाब दीजी, अगले पांच साल में भारत में डॉक्टरी के संख्या पहले के तुन्ना में अनेक बढ़ेगी, अनेक गुना बढ़ेगी, इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा, आदर निये सवाब दीजी, अगले पांच साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा, आदर निये सबाब दीजी, आने वाले पांच साल में उन गरीब को पी एम आवास जो देने हैं, एक भी बंचीत नहीं रहें, इसका पक्का ख्यार दखा जाएगा, अगले पांच साल, सोलर पावर से और ठीक अगर आयोजन करेंगे तो अपने घर पर बिजिली बना करके बेज करके कमाई कर पाएंगे यह अगले पांट साल का कारखंब आगलえば दीजी अगले पांक साल देश में पाइप से गैस के कनेक्शन पूरे देश में नेटवर्क बनाई का परकूर्ड प्रूने आसने आ सभाबती जी आने वाले पांच सार हमारी युवा शक्ति का दम पुरी दुनिया देखेगी आप देखना आद ये सभाबती जी हमारे युवा स्टार्ट अप्स युवाओं के यिलिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है और इतना इने टीये टू टीये क्री सिटी नएने स्टार्ट अप से उसकी एक नई पहचान के साथ उबरने वाला आए ये मैं पांच साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूँ आद ये सभाबती जी रीसर्ट फंडिंग उसकी वृद्धी का प्रभाव आप देखां पिछले साथ दसक में जितने पैटेंट नहीं हुए है उतने रिकॉर्ड पैटेंट फाइल होने का दिन आने वाले पांच साल अधने सभाबती जी आज मेरे मद्धमबर के लाखो बच्चे विदेशों में पढ़ने के लिए चले जाते हैं मैं वो स्थिती लाना चाहता हूं कि मेरे बच्चों के लाखो रुपीय बच जाएं मेरे देश के मद्धमबर के सपने पुरे हो उन्स पेस्पेस्ट युनिव अधरनिये सभापती जी आने वाले पांच साल आप देख रहा कोई भी इंटरनेस्टल थेल की कमपटिशाय से नहीं होगी जुसमें भारत का जंडे हर जगा दुन्नप है अधरनिये सभापती आने वाले पांच साल में भारत का पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह टांसपॉर्म होने वाला है अगले पांच साल में गरीब और मिललकास को तेल और शांदार याता की सुविदाए बहुत आसानी से मिलने वाली है तेज मिलने वाली है पूरी ताकट से भरता होने वाली है अगले पांत साल में देश बुलेट टेन भी देखेगा अगले पांत साल में आत्मा बिरबर भारत का भियान नए उचाई पर होगा देश हर चेत्र में आत्मा देशबर होता नजर आएगा आदनी ये साभवापती जी आने वाले पांच साल में made in India सेमी कंड़क्टर दुनिया में हमारी दूम्जोग इलेक्तौनिक अध्यूर्ट में वो चीफ होगी जिसमें किसने कि जी भारतिय का पसीना होगा आदनी जी सहब दुनिया के इलेक्तिक बाजार में इलेक्ट्रोनिक बाजार में एक नई व्यति का सामर्त आने वाले पांच साल में देश देखेगा आज देश लाखों करोर रुपय का इंपोर्ट करता है अपनी उर्जा जरूतों के लिए हम जादा से जादा आत्मनिर्भर बनने की दिशा में काम करेंगे और मुझे विश्वास है हम उर्जा जरूतों पर जो डिपेंडन्स ही है वो कम करने सभ़न होंगे इसे इतना ही नहीं हादनी सभवत दीजी ग्रीन हाइड्रोजन भ्यान हम दुनिया के बाजार को लालाइट करने की दिशा में जाके बढ़ रहे है हमारा क्रीन हाइड्रोजन पूर्जा जरूतों को परा करने का सामर्त रहेगा इतना ही दुनिया में हम तेजी से आगे बढ़ रहे है हम वीस परसन का लक्ष प्राप्स करके हमारे लोगों को टॉंस्पॉर्टेशन में और सस्ता मिले इसकी पवस्ता होगी आधनिये सभापती जी जब मैं 20% की बात करता हूं उसका सीधा लाप मेरे देश के किसानों को होने वाला है किसानों के देश के हजारों करोड रुपिया खाद देते हैं कि शक्रशी प्रदान देश तो कहते हैं तेकि आज भी हजारों करोड रुपियों का खाने का तेल हमें बार से लाना पड़ रहा है हमारे देश के किसानों पर मुझे भरोसा है और मुझे पका विज़े जो नीतियों को लेकर हम चलते हैं मेरा देश बहुत एक आत्मदेर बर पांप साल में हो जाएगा और जो पैसा बचेगा मेरे देश के किसान की जिब में जाएगा जो आज देश के वाजार में जाता है आदनिय सभाबती जी केमिकल की खेती के गान हमारी दर्ती मा को बहुत उक्षान हो रहा है आने वाले पांच साल में नेच्छनल फार्मिंग के तरफ देश के किसानों को ले जाने में हम सफलता पुर्वग आगे बढ़ेंगे एक नया जागरुती का गाम होगा हमारी जर्ती मा की भी सुरक्षा होगी आदनिय सभाबती जी नेच्छनल फार्मिंग बंडे से दुनिया के बाजार में भी हमारी उत्पादों की ताकत बढ़ने वाली है आदनिय सभाबती जी युएन के मादम से मैंने मिलेट का भ्यान चलाया स्री अन्नतर के राते आज हमने उसकी पहचान दी है मैं वो दिन देर दूर नहीं देखता हूँ जबकि आने वाए पांच साल में दुनिया के बाजार में सूपर फूड के रुप में मेरे गाउं के छोटे छोटे किसाओं के तरह प्रतिष्टा हूँ दुनिया के बाजार में प्रतिष्टा होगी सूपर फूड की प्रतिष्टा होगी हादनिय सभाबती जी ड्रोन खेतों में एक नईस किसानों की ताकत बन करके उखने वाला है 15,000 ड्रोन डीवी का कार का मॉल रेनी हम लॉंच कुर चुके हैं यह तो शुरुवात है आगे भहुत सफलता दिप्ती है हादनिय सभाबती की हम नेनो टेक्नोलोजी को अगरिकल्चर में लाने में प्रवो गब तक सफ़र हुए हैं हमने नेनो विया में बहुत बड़ी सफलता पाई है नेनो डीएपी की दिशा में सफलता पाई है और आज एक बोरी बर खातर लेकर के खुमने वाला केसान एक बॉटल के खातर से क्राम चला लेगा अगे दूर नहीं है हमने एक नई मिनिस्ट्री बना ही है उसके पीछे ही रादा है कि एक सफकारिता का पुरा जना अंदोलब नई ताकत के साथ उपरे और किसी सदी के आवशक्ता को अनुसार उपरे उसको भियम और उसका सबसे बड़ा लाभ हम दो लाग बंडारन का काम जो हाथ में लिया है जो पांच साल के भीतर भीतर वो पुरा हो जाएगा छोटा किसान को भी अपनी प्यादार को रख रहे हैं जगा मिल जाएगी किसान का ये करेगा कि इस भाव से बाजार में बेच रहा हैं नहीं बेच रहा है उसको जो बरबाद होने का डरता वो खतम हो जाएगा और किसान के आर्थिक ताकत भढ़ जाएगी पशू पालन और मशली पालन पक्का में कहता हूं नए रेकॉर्ड बनाने वाले आज हमारे पशू की संग्या है लेकिन दूद की उस्वादर कामाएं पीशा रहेंगे एक्सपोर्ट करने की दुनिया में हम बहुत बड़ी तेजी से विकास करेंगे ये भी मेरा प्रवाव उस्वास है हमने एप्पियों की जो रतना का प्रारम किया है अनुभाव बहुत अच्छा है पांच साल के भीतर भीतर किसानों के एक नई संकड़मजी शक्ति और क्रिशी उत्पादन में वैल्यू की ताकर ये लाप मेरे देश के किसानों का अवश्य मिलने वाला है पादर ये सभापती जी G20 की सभलता ने साप कर दिया है और दुनिया में COVID के बाद जो खुलापन आया उस खुलापन का सबसे बड़ा लाब हमने देखा है कि विश्व का ध्यान भारत की तरफ गया है और इसलिए एक बहुत बड़ा खेत्र टूरिजम आने वाले दिनों में होने वाला है और जो सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला है आज विश्व के कई देश है जिसकी पूरी एकोनोमी टूरिजम पर निवबर है भारत में भी बहुत से राज जैसे बन सकते हैं जो उनकी पूरी एकोनोमी का सबसे बड़ा हिस्सा टूरिजम होगा और वो दिन दूर रही है जिन नितियों को लेकर हम चल रहे हैं भारत एक बहुत बड़ा टूरिस डेस्नेशन बने वाला है आदेडिय स्वापती जी जिसका हिसाब के ताब पहले बहुत काम हुआ करता था जिसकी बाते सुड़कर के हमारी मजाक उड़ाई आती थी जब मैं डिजिटल हिंडिया की चर्चा करता था जब मैं फिंटेक की चर्चा करता था तो मैं जड़ा आउट अप बॉक के बाते करना है वैसा लोगों को लगता था आउट डेटेट सोच वालों के लिए सामर्त का भाव था लेकिन मैं पूरा विश्वास से कहता हूँ आदरी सभापती जी आने वाले पांच वर्ष डिजिटल हिकनामी की दुनिया में भारत का डंका बेजने वाना है भारत एक नई सब्सक्राइब और डिजिटल व्यवस्था हैं बड़ा देश करेगा आदरी सभापती जी स्पेस की दुनिया में भारत का नाम रोशन हो रहा है हमारे वेग्यानिकों का पराकम नजर आना वाला और आने वाले पांच साल का जो कारकम है न मैं आज उसको शब्दों में बयान ही करना चाहता हूँ लेकिन विश्व को अचंबित करने की दिशा में हमारे वेग्यानिक स्पेस की दुनिया में भारत को ले जाएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है आदरी सभापती लिवल की एकोनामी में बहुत बड़ा बड़लाव आदरी सभापती लिए ऐसे अनेग मिद खेत्र हैं जिस खेत्र में मैं साब देख रहा हूं आने वाले पांच हर साल भारत कभी हम सुरा करते जिस्वानिम्यूग था मुझे वो दिन जूर नहीं दिते हैं जब पांच साल में वो मजबुत नहीं आएगी और 2047 तक पहुंते पहुंते ये देश उस्वानिम्यूग उप्षिते जीने लगागा इस भारत ये शब्डों का ठेल नहीं है ये हमारा कमिटमेंट है और इसके लिए हम समर्भी भावसे हमारी हर सास उस काम के लिए है हमारी हर पल उस काम के लिए है हमारी हर सोच उस काम के लिए समर्भीत है उसी एक भावना के साथ हम चले हैं चल रहे हैं चलते रहेंगे और देश आगे बढ़ता रहेगा कि मैं आपको विश्वाद करेगी यह विश्वाद मेरे मन में इसलिए हैं देश की जनता मिजाज में भली बात इसमच पर देश बड़लाव के दस साल के अनुभाव को देखा है एक एक छेत्र में जो बड़लाव देखा है वो तेज गती से बड़लाव जीवन के हर छेत्र में नई उचाईया नया नई ताकर प्राप्त होने वाली है और हर संकल्प को सिध्धी तक पहुंचाना यह हमारी कारिशली का हिस्सा है आजने सभावती जी मैं फिर एक बार इस सदन में आप सबने जो विचार रखे उसके कांग देश के सामने सत्य रखने का मुझे जो अवसर मिला और दंके की चोट पर सत्य रखने का अवसर मिला और सदन की पवित्रता के बीच रखने का अवसर मिला है सम्यधान की पूरी साक्ष रख्टर के से ये विचार रखने का अउसर मिला है मुझे विश्वास है कि देश इनकी वारंटी खतम हो गई है उनकी बाते सुनने ही सकता है जिसकी गारंटी की ताकत देखी है उसकी विचारों के विश्वास करते हैं तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा में आज 2024 के लोगसभा जुनाव का एक तरह से एजिंडा सेट कर दिया आगे का विजन देश के सामने रखा है उन्होंने बताए कि पांच साल में बिजले बिल जीरो हो जाएगा पांच साल में पूरे देश में पाइप से गैस मिलेगी पांच साल में पानी जो है वो हर घर में नल से पहुंचेगा पांच साल में खाने के तेल को लेकर के भारत आक्म निन बर होगा पांच साल में सुपर फूट श्री अन्नकी धाक होगी